टेली किनेसिस को सीखने का सबसे आसान तरीका जो कि है सबलिमिनल मेसेज़ेस को सुनना सबलिमिनल मेसेज़ेस या फिर जो सबलिमिनल सौंग्स होते हैं वो कुछ खास तरह की फ्रिक्वेंसी पर होते हैं जो कि हमारे conscious mind को बार करते हुए सीधे हमारे subconscious mind यानि कि अफचेतन वन में चले जाते हैं और अगर एक बार कोई चीज हमारे subconscious mind यानि कि अफचेतन वन में चली जाती है तब उसे चाह कर भी कोई सच होने से रोक नहीं सकता आप ये सुनकर चौक जाओगे कि जो बड़ी बड़ी companies होती है वो अपने ads वगारा में खूफिया रूप से subliminal messages का इस्तमाल करती है ताकि वो हमें अपने काबू में कर सके उनके products को खड़िदने के लिए और हमें इसके बारे में पता भी नहीं होता है subliminal messages को अगर आसान शब्दों में समझाया जाए तो ये कुछ खास तरह के pictures, images या फिर आवाजे या फिर photos या फिर visual या फिर lights होती है चोकि हमारा conscious mind detect ही नहीं कर सकता और वो सब चीज़े directly हमारे subconscious mind में चली जाती है और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि एक बार अगर कोई चीज़ हमारे subconscious mind में चली जाती है तब चाह कर भी उसे सच होने से कोई रोक नहीं सकता वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि मुझे telekinesis करना नहीं आता है तो आप कुछ लोग कहेंगे कि तुझे खुद नहीं आता तो फिर तुभामे कैसे सिखा सकता है तो मेरे दोस्त मैं आपको वही सब चीज़े बताता हूँ जो कि मैं अलग-अलग website और जगाओं से इकटा करता हूँ और जिन चीज़ों पर मुझे खुद से यकीन है और मैं आपको सिखा नहीं रहा हूँ बलकि बता रहा हूँ करना ना करना आपकी मर्जी है और मैं आपसे ये वादा करता हूँ कि मैं आपको कभी भी गलत इंफर्मेशन नहीं दूगा और मैं आप कोनी चीजों को बताता हूँ जिन चीजों पर मुझे खुद भी पूरा यकीन है तो आईए अब हम ये जानते हैं कि आप सब्लिमिनल मेसेज़स का इस्तमाल करकर टेलेकनेसिस करना कैसे सीख सकते हो हर एक सूपर पावर को सीखने के लिए अलग-अलग सब्लिमिनल मेसेज़स आते हैं जिनका लेंज 10 मिनट से एक घंटे तक भी हो सकता है सब्लिमिनल मेसेज़स को सुनने का सबसे बेस्ट टाइम है रात को सोने से पहले या फिर सोते समय क्योंकि इस समय आपका दिमाग एक अलगी स्टेट में होता है और चीज़े डायरेक्ली आपके सब्लिमिनल मेसेज़स को सुन सकते हो या फिर आप रात को सोने से पहले या फिर सोते सोते भी सब्लिमिनल मेसेज़स को सुन सकते हो क्योंकि रात के समय आप और आपका subconscious mind तो सो रहा होता है लेकिन आपका subconscious mind हर समय जागा हुआ होता है आपको YouTube पर बहुत सारी subliminal messages की वीडियो मिल जाएंगी लेकिन आप इन में से किसी को भी कभी भी भूल से भी ट्राइ मत करना क्योंकि इन में से 99% वीडियो जो हैं वो फेक हैं आप असली subliminal messages को टेलेकिनेसिस सीखने के लिए Google की website पर जाकर ढूंड सकते हो या फिर अगर आप चाहते हो कि मैं आपको खुछ से ही subliminal messages की एक वीडियो बना कर दूँ तो आप नीचे कमेंट करो अगर मुझे रियल वाली वीडियो और अडियो मिल जाएगी तब मैं आपको उस वीडियो को जरूर बना कर दे दूँगा टेलेकिनेसिस की साडी वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और इस वीडियो को लाइक करकर उन लोगों तक शेयर करें जिनें भी टेलेकिनेसिस में ज़रा भी इंटरस्ट है और सब्सक्राइब करकर नीचे बने बよね आइकन को दबाना मद भूलना